बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आप 12 कली को 24 कली में किस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं और साथ ही में मैं आपको जो है इसकी Stitching भी सिखाऊंगी। कटिंग में किसी और वीडियो में इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। आपको मैं छोटी-छोटी बातें इसमें बताऊंगी जो कि आपके बहुत ही काम आने वाली हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कली वाले anarkali के लिए मैंने ऊपर का जो पार्ट है ये मैंने रेडी किया है। इसमें मैंने नेक बनाया है और सामने की तरफ मैंने टक्स भी डाल दिया है और इसमें मैंने जो है वो लाइनिंग भी लगाई है। नॉर्मल जैसे हम जो है फ्रॉक की कटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। और ये इसका बैक वाला हिस्सा जिसमें मैंने सिर्फ नेक नेक की जो है वो कटिंग की है। इसके अंदर मैंने कुछ लगाया नहीं क्योंकि मुझे यहाँ पे ज़िप लगानी है। और यहाँ पे देखिए मैंने लाइनिंग को अटैच किया है और ये प्लेट्स मैंने दोनों तरफ डाल दिए हैं, लेकिन मैंने फ्रंट का नेक जो है पहले से रेडी कर लिया है। और इसके बाद आ, मैंने जो है यहाँ पे देखिए स्लीव्स को भी रेडी किया है। और ये मैंने यहाँ पे चिकन का फैब्रिक लिया है, इसमें मैंने सामने की तरफ से फोल्ड करके दो Silai लगा दी है। और इसमें जो नीचे का घेरा रहेगा वो हम यहाँ पे कली बनाने वाले हैं। तो इसमें मैंने जो है ये कलियाँ कट करके रखी है और इसमें जो है मैंने यहाँ पे डबल बॉर्डर को एक साथ में अटैच किया है क्योंकि ये फैब्रिक ऐसा था जिसमें दोनों तरफ से बॉर्डर था, तो मैंने एक तरफ का बॉर्डर निकाल के नीचे की तरफ लगा दिया है और यहाँ पे हिस्सा जो है वो प्लेन वाला आ गया जो कि हमारे ऊपर वाले हिस्से पे रहेगा। तो यहाँ पे मैंने टोटल 12 कली कट की है, 6 सामने की तरफ और 6 बैक में रहेगी। लेकिन हम जो है इस 12 कली को 24 कली में जो है वो कन्वर्ट करेंगे। तो किस तरह से करेंगे वो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने कलियों को इस तरह बिछा के रख दिया है। ये एक तरफ की कली है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने सामने देखिए 6 कली रखी है। इसे जो है अब हम 12 कली में चेंज करेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए इसे 12 कली में चेंज कर दिया। किस तरीके से किया है आप देख सकते हैं। तो पहले मैंने कली को जॉइंट किया, उसके बाद में मैंने एक कली में से बीच में से इस तरीके से Silai लगाई है कि ये जो है कली जो है वो डबल में कन्वर्ट हो गई है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है कली को इस तरीके से ज़्यादा बनाने के लिए। इसमें घेरा भी बहुत अच्छा दिखता है और बनने के बाद भी बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। इसके बाद में हम जो है ऊपर वाली पेटी जो है वो इसमें अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर जो मैंने फ्रंट नेक बना के रेडी किया है, यहाँ बीच में हम Silai लगा के इसे पहले अटैच करेंगे। उसके बाद में बैक नेक हम बनाएंगे और हमें जो है यहाँ पे सबसे पहले कमर जॉइंट करनी है, उसके बाद में हम जिप लगाएंगे और फिर हमें नेक बनाना है। तो यहाँ पे मैंने सब रेडी करने के बाद में इसमें शोल्डर जॉइंट कर दिया है। अब हम जो है इसके अंदर स्लीव्स को जॉइंट करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे ज़िप लगा दिया है। ज़िप मैंने इसलिए पहले नहीं लगाई थी क्योंकि हमने जो है यहाँ पे कली अटैच करना था और हमारी ज़िप जो है वो नीचे भी आ रही है, तो हमें ज़िप को थोड़ा सा लंबी करके लगाना था, इसलिए मैंने कली को लगाने के बाद में ज़िप को लगाया और फिर नेक बनाया। उसके बाद में मैंने यहाँ पे शोल्डर जॉइंट किया। अब हम दोनों स्लीव्स को यहाँ पे जॉइंट करेंगे, उसके बाद में हम साइड की Silai लगाएंगे। लेकिन यहाँ पे हमें जो है पूरी Silai साइड में नहीं लगानी है, हम नीचे से जो है दोनों तरफ स्लिट को खोल देंगे। तो हम यहाँ पे जो है वो मार्किंग करके साइड में सबसे पहले Silai लगाएंगे। तो ये इस तरीके से अगर आप anarkali बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनता है। तो यहाँ पे मैंने जो है anarkali को Silai करके रेडी कर दिया है और मैंने साइड में जो है वो स्लिट भी खोल दिया है। तो मैं आपको जो है इसे बहुत ही करीब से दिखाऊंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कली को मैंने किस तरीके से 24 कली में चेंज किया है और यहाँ साइड में मैंने स्लिट को खोल दिया है, देखिए दोनों तरफ से। और ये स्लिट जो है वो काफ़ी लंबाई में खोला जाता है, तो पहनने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसके नीचे आप प्लाजो पहन सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो से आपने सीखा होगा कि किस तरीके से हम कली को बढ़ा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।